गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल gs capsule में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो regular current affairs, exam updates और विभिन्न परीक्षाओं के स्टडी मटेरियल के लिए आप प्लीज़ चैनल से जुड़ सकते हैं। इस वीडियो में हम 12 July 2024 के current affairs देखेंगे जो न्यूज़ में बने हुए हैं। चलिए शुरू करते हैं। क्षेत्रीय सुरक्षा समूह यानी रीजनल सिक्योरिटी ग्रुपिंग ग्रुपिंग है। कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव, इसको सीएससी लिखा जाता है, यानी कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव का नया सदस्य कौन बना है? तो देखिए अभी तक इसमें चार मेंबर थे, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि देखिए इंडिया भी इसका मेंबर है और जिस ग्रुप का इंडिया मेंबर होता है उससे संबंधित प्रश्न लगातार पूछा जाता है। तो अभी बांग्लादेश को इसमें फिफ्थ मेंबर के रूप में या पांचवें सदस्य के रूप में चुना गया है। तो थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं। अगर बात करें इसकी स्थापना, तो रीजनल सिक्योरिटी या क्षेत्रीय सुरक्षा के लिए इसकी स्थापना 2020 में की गई थी। क्षेत्रीय सुरक्षा समूह कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव ने हाल ही में आधिकारिक तौर पर बांग्लादेश को समूह के पांचवें सदस्य के रूप में शामिल कर लिया है। इंपॉर्टेंट देखिए क्या है, हमसे ये पूछ सकता है कि इसका कौन मेंबर नहीं है। तो देखिए इंडिया, श्रीलंका, मॉरिशस और मालदीव इसमें ऑलरेडी चार मेंबर थे और पांचवा इसमें नया मेंबर ये ऐड हुआ है। कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव की स्थापना साल 2020 में की गई थी, ये भी याद रखिएगा। देखिए इसके अलावा अभी कुछ और ग्रुपिंग या क्षेत्रीय समूह चर्चा में रहे हैं जिसमें नए मेंबर जोड़े गए हैं, जैसे न्यू मेंबर ऑफ एससीओ आप हमने कवर किया था अभी, जो शंघाई सहयोग संगठन की नई बैठक हुई थी अभी कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में, वहां पर बेलारूस को दसवें सदस्य के रूप में चुन लिया गया है। तो अभी तक उसमें नौ मेंबर थे, जो नवा मेंबर था वो था ईरान, जिसको हमने 2023 में एससीओ में जोड़ा था। अब दसवां मेंबर बेलारूस बन गया है। नेटो का न्यू मेंबर देखिए नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन लगातार चर्चा में बनी हुई है, इसका बत्तीसवां मेंबर चुना गया था अभी हाल ही में स्वीडन को। नेटो चर्चा में क्यों है? एक तो देखिए इसकी अभी मीटिंग हुई है वॉशिंगटन डीसी में, और इंपॉर्टेंट क्यों है, उन्नीस सौ उनचास में इसकी स्थापना की गई थी, ये इसकी पिछहत्तरवीं वर्षगांठ भी है इस साल, तो इसीलिए ये वैसी चर्चा में बना हुआ है। और अभी नेटो के नए महासचिव या सेक्रेटरी जनरल किसको चुना गया है? मार्क रूटे को। इन्होंने किसकी जगह ली है? जीन्स स्टोल्टनबर्ग की जगह इन्होंने ली है। और ये कौन है? ये है एक्स पीएम ऑफ नीदरलैंड्स। तो नीदरलैंड के ये प्रधानमंत्री थे। अब नीदरलैंड के प्रधानमंत्री इनकी जगह पर किसको बनाया गया है? डिक शूफ। ठीक है, डिक शूफ को नया प्रधानमंत्री बनाया गया है। तो ये भी आप याद रखिएगा, कुछ फैक्ट्स मैंने बता दिए। हाल ही में नाटो शिखर सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया? जो देखिए मैं आपसे कह रहा था वॉशिंगटन डीसी में अभी इसको आयोजित किया गया है।
हाल ही में सैन्य संगठन नाटो के शिखर सम्मेलन का आयोजन अमेरिका के वॉशिंगटन में किया गया। अगर बात करें नाटो के बारे में कुछ हम फैक्ट्स देख लेते हैं तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई है। हेडक्वार्टर इसका ब्रसेल्स बेल्जियम में स्थित है। महासचिव जो मैंने आपको बताया मार्क रूटे, अभी इनका अपॉइंटमेंट हुआ है। सदस्य देश की बात करें तो बत्तीसवां जो लेटेस्ट एडिशन है जो हमने ऊपर कवर किया स्वीडन है, और इससे पहले इकतीसवां फिनलैंड बना था जिसके ऊपर रूस ने काफी आपत्ति जताई थी। बाकी इन सदस्यों ने मिलकर इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की थी। और ये कलेक्टिव डिफेंस, ठीक है, कलेक्टिव डिफेंस के ऊपर कार्य करता है। मतलब अगर किसी भी एक मेंबर के ऊपर इसमें अटैक करता है कोई देश तो ये माना जाता है कि जो सारे ग्रुप हैं, ग्रुप के मेंबर हैं बत्तीस मेंबर, उनके ऊपर अटैक किया गया है, फिर एक साथ मिलकर वो उसको डिफेंड करते हैं। विश्व जनसंख्या दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? देखिए लगातार इससे कई बार प्रश्न बन चुका है और ये ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। और ये यूएनडीपी जो यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम है, संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी है, उसके संरक्षण में मनाया जाता है। और अगर बात करें, ये पूछे आपसे पहली बार कब मनाया गया था, तो पहली बार ये उन्नीस सौ नवासी में मनाया गया था। और ये देखिए इसका विचार आया कहाँ से था, तो 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी को, तो 1987 का जो साल था उसमें पूरी दुनिया की जनसंख्या 5 अरब पहुंच गई थी। तो उसी को हमने एक तरह से यादगार के रूप में विश्व जनसंख्या दिवस हमने मनाया था। और इस बार की इसकी थीम क्या रही है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, किसी को पीछे ना छोड़ें सभी को गिने, यानी leave no one behind count everyone, ये इस बार की इसकी थीम है। तो डेट भी याद रखिएगा, पहली बार कब मनाया गया था, किसके संरक्षण में मनाया जाता है वो भी याद रखिएगा, और थीम इस बार क्या रही, leave no one behind count everyone. बात करें यूएनडीपी की तो जल्दी से बात कर लेते हैं। उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना की गई थी। अगर इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या जारी करता है ये, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट ये जारी करता है, जिसके अंतर्गत हमारा क्या आता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स या मानव विकास सूचकांक। आगे चलते हैं। हाल ही में खबरों में रही निर्माण श्रमिक मृत्यु एवं दिव्यांग सहायता योजना किस राज्य से संबंधित है? तो ये छत्तीसगढ़ सरकार की स्कीम है। इसमें देखिए क्या है, जो आपके श्रमिकों के बच्चे हैं उनके लिए विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारियों के लिए ये निःशुल्क कोचिंग स्कीम है। तो काफी अच्छी एक स्कीम है। नीचे आप इसके बारे में देखते हैं। श्रमिकों के बच्चों के लिए निःशुल्क कोचिंग सहायता योजना शुरू की है छत्तीसगढ़ सरकार ने। यह योजना दस जिलों में पंजीकृत निर्माण श्रमिकों के आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों को मुफ्त कोचिंग प्रदान करती है। इसमें पीएससी यानी जो आपके पब्लिक सर्विस कमीशन होते हैं, लोक सेवा आयोग, सीजी व्यावसायिक परीक्षा बोर्ड यानी Chhattisgarh industrial examination board, SSC staff selection commission और बैंकिंग और रेलवे भर्ती जैसी परीक्षाएं शामिल हैं। तो देखिए कहीं ना कहीं बच्चे इसमें सेलेक्ट होंगे तो उनका जो स्तर है वो बढ़ेगा, या जो स्टेटस ऑफ लिविंग है या जीवन का स्तर है वो बढ़ेगा।
इसके अलावा देखिए कुछ और जो विभिन्न राज्यों में स्कीम चर्चा में है उसका रिवीजन एक बार कर लेते हैं। पीएम श्री पर्यटन हवाई सेवा, ये मध्य प्रदेश सरकार द्वारा स्कीम शुरू की गई है। मध्य प्रदेश के जो विभिन्न टूरिस्ट स्पॉट हैं उसको हवाई मार्ग से जोड़ने की ये स्कीम है। मुख्यमंत्री निजुत मोइना योजना, ये असम सरकार की स्कीम है और ये इसके दो मुख्य लक्ष्य हैं। एक तो जो लड़कियों या छोटी लड़कियां हैं, गर्ल चाइल्ड एजुकेशन है, शिक्षा को बढ़ाना, और दूसरा बाल विवाह को कम करना। मनुईर काथू मनुईर कप्पुम, ये तमिलनाडु सरकार की स्कीम है। स्पेशल इसका फोकस है सॉइल हेल्थ या मृदा के स्वास्थ्य के ऊपर, ठीक है, मृदा स्वास्थ्य। मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना, ये राजस्थान सरकार की एक वाटर संरक्षण स्कीम या जल संरक्षण स्कीम है। तो ये कुछ स्कीम्स अभी चर्चा में बनी हुई थी। हाल ही में खबरों में रहा माउंट एटना किस समुद्र में स्थित है? तो माउंट एटना आपको पता होगा इटली में स्थित एक ज्वालामुखी है। अभी इसमें लगातार विस्फोट हो रहा था और ये भूमध्य सागर में स्थित है। तो हाल ही में इटली के माउंट एटना और इसके साथ साथ देखिए माउंट स्ट्रॉम्बोली ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ। माउंट स्ट्रॉम्बोली को क्या बोला जाता है? Lighthouse to the Mediterranean, ठीक है, यानी भूमध्य सागर का प्रकाश पुंज, ठीक है, भूमध्य सागर का प्रकाश पुंज माउंट स्ट्रॉम्बोली को बोला जाता है। दोनों ही आपके इटली में स्थित है और कहां पर? सिसिली द्वीप पर, ठीक है। तो इसको पूरा याद रखिएगा, ये न्यूज में बने हुए। हाल ही में खबरों में रहा क्यूबसैट रेडियो इंटरफेरोमेट्री एक्सपेरिमेंट, जिसको शॉर्ट में क्यूरी मिशन बोला जा रहा है। तो देखिए आप क्यूरी मिशन भी याद रखिएगा, ये किस अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इसको नासा ने अभी लॉन्च किया है। तो नासा का क्यूबसैट रेडियो इंटरफेरोमेट्री एक्सपेरिमेंट 9 जुलाई को European space agency Ariane 6 rocket पर सौर रेडियो तरंगों का अध्ययन करने के लिए लॉन्च किया गया। तो मेन इसका फंक्शन क्या है? जो सोलर फ्लेयर्स होती हैं, ठीक है, या फिर सीएमई एक चीज होती है आपका कोरोनल मास इजेक्शन, जो सूरज से हमारी लपटें निकलती हैं, उसका अध्ययन करने के लिए ये मिशन लॉन्च किया गया। हाल ही में भारत और किस देश ने जैविक उत्पादों के लिए पारस्परिक मान्यता समझौते पर हस्ताक्षर किए? देखिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जैविक उत्पादों यानी ऑर्गेनिक प्रोडक्ट से ये संबंधित है और लगातार सरकार ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर रही है। तो ताइवान के साथ हमने अभी जैविक उत्पादों के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। ताइवान का देखिए हम थोड़ा सा मैप देख लेते हैं क्योंकि ताइवान इस न्यूज में बना हुआ है, तो देख लेते हैं। देखिए चीन के, ये चाइना है आपका, इसके ईस्ट में ताइवान पड़ता है और ताइवान और चाइना के बीच में एक इंपॉर्टेंट जल डमरू मध्य है या स्ट्रेट है जिसको बोलते हैं ताइवान स्ट्रेट। देखिए पहले इसको फॉर्मोसा ठीक है, फॉर्मोसा स्ट्रेट के नाम से जाना जाता था या फॉर्मोसा जल डमरू मध्य के नाम से इसको जाना जाता था, अब इसको ताइवान स्ट्रेट बोला जाता है। यहां पर देखेंगे इसके साउथ में तो साउथ चाइना सी पड़ता है और ये पूरा आपका देश है। सबसे इंपॉर्टेंट राजधानी क्या है? सबसे पहले ताइवान की राजधानी है ताइपे, और मुद्रा क्या है इसकी? ताइवानीज डॉलर, ताइवानीज डॉलर इसकी मुद्रा है। इंपॉर्टेंट अगर रिवर देखेंगे तो दो रिवर आपको यहां पर दिख रही होंगी, एक तो चोशुई रिवर है और दूसरी कापिंग रिवर है। तो ये दो रिवर इसमें इंपॉर्टेंट है। इसके साउथ में देखिए एक और बहुत इंपॉर्टेंट जल डमरू मध्य है, लूजॉन स्ट्रेट, ठीक है, या लूजॉन जल डमरू मध्य, तो इसको भी याद रखिएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट पूरा मैप से संबंधित फैक्ट हो गए। हाल ही में किस राज्य सरकार ने ईडब्ल्यूएस, एसईबीसी और ओबीसी लड़कियों के लिए मुफ्त उच्च शिक्षा नीति की घोषणा की है? तो इनके लिए हायर एजुकेशन में फ्री एक तरह से शिक्षा देने के लिए ये स्कीम लॉन्च की है या नीति की या पॉलिसी की घोषणा की गई है। तो महाराष्ट्र सरकार ने अभी ये घोषणा की है। महाराष्ट्र सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग और अन्य पिछड़े वर्गों की लड़कियों के लिए उच्च शिक्षा मुफ्त बनाने वाली एक नई नीति की घोषणा की है। तो कहीं ना कहीं जो वुमेन एम्पावरमेंट है या फिर महिला सशक्तिकरण है उसकी दिशा में अच्छा कदम है, क्योंकि हाँ, इंटर तक तो या ट्वेल्थ तक तो सभी लड़कियां पढ़ती हैं, लेकिन उससे आगे की एजुकेशन बहुत सारी लड़कियां नहीं करती, तो उसको प्रमोट करने के लिए ये महाराष्ट्र सरकार की स्कीम बनाई गई है। अब देखिए महाराष्ट्र अभी कुछ वजह से बहुत लगातार न्यूज में है। पहला तो क्या, महाराष्ट्र सरकार की अभी पहली महिला मुख्य सचिव बनी है या महिला चीफ सेक्रेटरी बनी है, नाम है सुजाता टॉनिक। देखिए याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है क्योंकि ये पहली महिला चीफ सेक्रेटरी है। इसके अलावा मध्य रेलवे ने या सेंट्रल रेलवे ने अपनी तरह का पहला तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र संयंत्र महाराष्ट्र की एक लेक है, एक झील है, वहां पर स्थापित किया है। लेक का नाम है लेक इगतपुरी, ठीक है। इगतपुरी झील में एक 10 मेगावाट का तैरता हुआ सौर संयंत्र रेलवे ने या मध्य रेलवे ने स्थापित किया है, इस वजह से ये न्यूज में है। इसके अलावा मध्य प्रदेश महाराष्ट्र सरकार ने एक स्कीम अभी और लॉन्च की है और उसका नाम है मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन योजना। इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन योजना। तो इस वजह से महाराष्ट्र अभी न्यूज में बना हुआ है। और हाँ, एक चीज और है, अभी एयर इंडिया, ये भी महाराष्ट्र के लिए इंपॉर्टेंट है, एयर इंडिया इंडिया का सबसे बड़ा फ्लाइंग ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन यानी उड़ान प्रशिक्षण केंद्र स्थापित करेगी महाराष्ट्र के अमरावती में। ये भी अभी लगातार न्यूज में है। और देखिए भारत ही नहीं, एशिया का सबसे बड़ा ये फ्लाइंग ट्रेनिंग स्कूल होगा, यानी जो भारत में पायलट होते हैं उनके प्रशिक्षण में हमें कहीं ना कहीं इससे बेनिफिट होगा या लाभ होगा। तो ये भी आप याद रखिएगा, महाराष्ट्र के अमरावती में एयर इंडिया इसको डेवलप करेगी।
किस इकाई ने भारत का पहला तेल और गैस एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, जिसको ईटीएफ बोला जाता है शॉर्ट में, आपसे अगर ईटीएफ पूछे कि पहला तेल और गैस या oil and gas exchange traded fund किसने लॉन्च किया है, तो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल फंड ने ये लॉन्च किया है। ठीक है, शेयर मार्केट वगैरह में ये आपका लॉन्च किया जाता है, तो पहला है इसलिए इंपॉर्टेंट है। वेलनेस ब्रांड हुप का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी जो भारत की बैडमिंटन प्लेयर है पीवी सिंधु, इन्होंने इस हुप ब्रांड में इन्वेस्ट भी किया है, यानी इन्वेस्टर भी बनी है और इसकी ब्रांड एम्बेसडर भी इनको नियुक्त किया गया है। पीवी सिंधु को इससे पहले जो टोबैको कंट्रोल है, ठीक है, टोबैको कंट्रोल यानी जो तंबाकू कंट्रोल के लिए भारत का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। 31 मई को तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है, उसी दौरान यह घोषणा की गई। यूनेस्को ने बायोस्फीयर रिजर्व के विश्व नेटवर्क में कितने नए बायोस्फीयर रिजर्व जोड़े हैं? तो आप सबको पता होगा यूनेस्को एक world network of biosphere reserve, तो जितने भी बायोस्फीयर रिजर्व हैं, जैसे भारत में टोटल 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं, उसमें से कुछ बायोस्फीयर रिजर्व यूनेस्को के वर्ल्ड नेटवर्क में आते हैं, यानी जो वैश्विक लेवल पर बहुत ही महत्वपूर्ण बायोस्फीयर रिजर्व हैं या जैव मंडल अभ्यारण्य है, वो इसके अंतर्गत आते हैं। तो अभी 11 नए बायोस्फीयर रिजर्व को यूनेस्को के इस नेटवर्क में जोड़ा गया है। भारत के 18 में से बारह, बारह बायोस्फीयर रिजर्व यूनेस्को के इस नेटवर्क में आते हैं। ठीक है, सारे नहीं आते, 18 में से 12 आते हैं। तो अभी 11 इसमें नए जोड़े गए हैं अलग-अलग देश में। अब, अब इसके साथ देखिए जब 11 नए ऐड हुए हैं, अब टोटल संख्या विश्व में सात सौ उनसठ नए बायोस्फीयर रिजर्व या टोटल बायोस्फीयर रिजर्व की हो गई है, जो अलग-अलग 136 देशों में फैले हुए हैं। बात करें अगर यूनेस्को की, तो यूनेस्को की स्थापना जो है 1945 में की गई है। इसका हेडक्वार्टर पेरिस में स्थित है, माफ कीजिए 1946 में, 1946 में इसकी स्थापना की गई है, हेडक्वार्टर इसका पेरिस में स्थित है। दसवां ब्रिक्स संसदीय मंच, इंग्लिश में बोला जाता है ब्रिक्स पार्लियामेंट्री फोरम, किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो अभी ओम बिरला जो भारत के लोकसभा के स्पीकर हैं, वो एक डेलीगेशन को लेकर, एक ग्रुप को लेकर यहां पर गए हैं और इसी को ये लीड कर रहे हैं। सेंट पीटर्सबर्ग रूस में ये आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा कुछ अन्य बैठकें जो चर्चा में रही हैं वो देख लेते हैं। एससीओ की देखिए, शंघाई सहयोग संगठन की अभी बैठक हुई थी, जहां पर बेलारूस को 10वें मेंबर के रूप में सेलेक्ट कर लिया गया था। वो कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में आयोजित की गई थी। बिम्स्टेक विदेश मंत्रियों की बैठक, तो देखिए Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, जो बिम्स्टेक है, इसकी अभी विदेश मंत्रियों की बैठक नई दिल्ली में आयोजित की गई। ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक, जो ब्रिक्स है जिसमें 5 देश हैं, Brazil, Russia, India, China, South Africa, अब कुछ नए मेंबर भी इसमें जोड़े गए हैं। उसके बाद ये पहली इस तरह की मीटिंग थी और ये निजनी नोवोगोरोड में हुई थी, जो कि रशिया में स्थित है। ठीक है, तो ये सारे आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, जो अभी रिसेंट में मीटिंग्स हुई।
हज समिति अब किस नोडल मंत्रालय के अधीन काम करेगी? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हुआ क्या है, पहले जो हज समिति थी, जो हज पर जाते हैं भारत के मुस्लिम समाज के लोग, जो उसको पूरा मैनेज करती है उस ट्रेवल को, वो पहले काम करती थी विदेश मंत्रालय के तहत, जिसको हज कमेटी बोला जाता है। अब हज कमेटी का चार्ज विदेश मंत्रालय से हटाकर इसमें जो नोडल मिनिस्ट्री बनाई गई है वो बनाई गई है अल्पसंख्यक मामलों का मंत्रालय, यानी मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह के प्रश्न पूछेगा क्योंकि इसमें चेंज की गई है मिनिस्ट्री। नीचे आप देख भी सकते हैं, सरकार ने अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय को हज समिति के लिए नोडल मंत्रालय के रूप में अब नामित किया है, जो विदेश मंत्रालय से कार्यभार संभालेगा। तो ये देखिए काफी इंपॉर्टेंट एक न्यूज है। इसके अलावा देखिए हज समिति है तो और की कुछ समिति देख, कमिटीज देख लेते हैं जो चर्चा में बनी हुई थी। परीक्षा प्रक्रिया यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी पर काफी विवाद अभी चल रहा है, तो उसकी समीक्षा के लिए और उसमें क्या सुधार है उसके लिए कमेटी बनाई गई है डॉक्टर के राधाकृष्णन जी की अध्यक्षता में, जो इसरो के पूर्व अध्यक्ष हैं। आरबीआई ने भुगतान धोखाधड़ी को कम करने के लिए एक समिति का गठन किया है, किसकी अध्यक्षता में? एपी होता जी की अध्यक्षता में। सेबी जो भारत का शेयर मार्केट रेगुलेटर है, क्लियरिंग कॉरपोरेशन के स्वामित्व आर्थिक संरचना की समीक्षा के लिए एक नई समिति बनाई है, किसकी अध्यक्षता में? उषा थोराट की अध्यक्षता में, जो आरबीआई की पूर्व डिप्टी गवर्नर रही हैं। इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट है देखिए, क्योंकि महिलाओं से संबंधित प्रश्न पूछता रहता है, तो लिंग संवेदनशीलता यानी जेंडर सेंसिटिवनेस और आंतरिक शिकायत समिति यानी इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी न्यायमूर्ति हिमा कोहली जी की अध्यक्षता में बनाई गई है। और इसके एक और मेंबर हैं बीवी नागरत्ना, ठीक है, बीवी नागरत्ना, ये भी एक महिला है और जज है, ये भी इसकी एक मेंबर के रूप में शामिल हुई है। तो ये कुछ अलग समितियां भी चर्चा में बनी हुई। राष्ट्रीय टीबी उन्मूलन कार्यक्रम के प्रमुख सलाहकार के रूप में किसी नियुक्त किया गया है? तो जो हमारा नेशनल टीबी कंट्रोल प्रोग्राम है उसके सलाहकार या एडवाइजर के रूप में डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन जी को चुना गया है। टीबी आपको पता है, टीबी एक बैक्टीरिया यानी जीवाणु से होने वाली बीमारी है, ठीक है, और नाम क्या है जीवाणु का? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया से ये होता है। कौन सा राज्य जल्द ही, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, अगले दस वर्षों के लिए सड़क सुरक्षा कार्य योजना यानी रोड सेफ्टी एक्शन प्लान अपनाने वाला देश का पहला देश बन जाएगा। तो यानी जो सड़क सुरक्षा है जिससे आपके गड्ढे वगैरह कम हो, दुर्घटनाएं कम हो, उससे होने वाली मौतों में कमी हो, उसके लिए राजस्थान सरकार, ठीक है, देश का पहला ऐसा राज्य बनने जा रही है जो सड़क सुरक्षा कार्य योजना को अपनाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है। और इसका देखिए मुख्य उद्देश्य है 2030 तक ये सड़क दुर्घटनाओं में 50% की कमी लाएगा।
अगला देखते हैं। तो यही देखिए हमारे आज के सारे current affairs थे जो विभिन्न परीक्षाओं से संबंधित थे या विभिन्न क्षेत्रों से संबंधित थे। अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पीडीएफ शाम को मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल देता हूँ, वहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी सब पीडीएफ भी पड़े हुए हैं तो आप उनको भी रिविजन कर सकते हैं। Thank you.